Hello my YouTube family, saw family vlog channel में आप लोगों का स्वागत है। आप कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज है ग्यारस। आप सभी को देवउठनी gyarash की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं यहाँ पर पूजा की तैयारी करने लगी हूँ, रंगोली बना रही हूँ और आज मैं फूलों की रंगोली बना रही हूँ। दिवाली पर, धनतेरस पर मतलब माला आई थी और फूल आए थे, तो मैंने क्या किया ना, इस, इस डलिया है इसमें सारी फूल माला रख दी और फिर वो ना सूख गई हैं। और <laughs> मैंने वीडियो देखी थी एक यूट्यूब पर, तो मैं फूलों की रंगोली बना रही हूँ इस तरह से। ये मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ सूखे फूलों की रंगोली और बहुत ही अच्छी बन गई है, आप देख सकते हैं खुद ही। और फ्रेंड्स, मेरे साइड मतलब मैं बुंदेलखंड से हूँ, यूपी से हूँ, तो मेरे साइड ना गन्नों की तो मतलब सभी के यहाँ पूजा होती है, लेकिन जो गन्ने हैं ना तो वो उनका ना मंडप बनाया जाता है। आप देखना वीडियो में ये बना रहे हैं किस तरह से। तो पहले हमें चार गन्ने लाने होते हैं और इस तरह से मंडप बनाते हैं। फिर मंडप के नीचे भगवान जी को रखते हैं, मंडप के नीचे भगवान जी को रखेंगे, फिर पूजा करेंगे। तो आपको <laughs> वीडियो में सब देखने को मिलेगा, तो बस आप मेरे साथ बने रहिए पूरे blog में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ऊपर से इस तरह से बांध दिया है और इस तरह से मंडप बन गया है। यहाँ पर मैं भोग के लिए बना रही हूँ हलवा। आप चाहें तो मार्केट से भी मिठाई ला सकते हैं या घर पर भी कुछ बना सकते हैं। तो मम्मी ने आज ग्यारस का व्रत भी रखा हुआ है, तो प्रसाद बना रहे हैं, तो मम्मी को भी हो जाएगा हलवा। तो मैं यहाँ पर राजगिरे का हलवा बना रही हूँ, जो राजगिरा का आटा आता है ना, उसका हलवा बना रही हूँ। और आटे को हमें भूनना है, चीनी डाल के इस तरह से पानी डाल देना है और ये ना मतलब थोड़ा थिक हो जाएगा, तो बस हमारा हलवा बनके तैयार है। दस मिनट में बन जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। भगवान जी को मंडप के नीचे रख लिया है, पूजा की सारी तैयारी हो गई है। मम्मी यहाँ पर आसन बिछा रही हैं और आज हम और मम्मी पूजा करने वाले हैं। क्या है, इन्हें फीवर आया हुआ है, तो इन्होंने बोला है कि मम्मी आप दोनों ही पूजा कर लो, मैं बाद में मतलब आरती वगैरह कर लूँगा, दर्शन कर लूँगा, आप दोनों ही मिलकर मतलब पूजा कर लो। इसलिए फिर मैंने मार्केट नहीं भेजा इन्हें मिठाई वगैरह लेने के लिए, इसलिए मैंने हलवा बनाया है। तो ग्यारस के दिन हम ग्यारह दिए जलाएंगे, तो हमने मिट्टी के दिए ले लिए हैं और उन्हें जला लिया है। आरती जो रखी है पूजा में, सबसे पहले हमें वो जला लेनी है, फिर इसके बाद हम पूजा स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर मम्मी पूजा करने लगी हैं।
ग्यारस की पूजा हमारे यहाँ बहुत ही सरल विधि से होती है। जैसे हम डेली पूजा करते हैं ना, भगवान जी को जल चढ़ाना, टीका लगाना, तो बस वैसे ही आज हमें पूजा कर लेनी है। तो सबसे पहले हमने भगवान जी को जल अर्पित किया, फिर टीका लगाया, फूल माला है, फूल माला आ, मतलब पहना दो, फूल चढ़ा दो। अब हम प्रसाद लगा देंगे। तो मम्मी यहाँ मंदिर में प्रसाद लगा रही हैं, क्योंकि हमने बस सिंहासन और लक्ष्मी माता की फ़ोटो गणेश भगवान जी को मतलब मंडप के नीचे बिठाया है और भी मंदिर में फ़ोटोज़ भगवान की रखी हुई हैं, मूर्ति रखी हुई है। तो वहाँ पर मम्मी ने टीका और प्रसाद लगा दिया है। और अब हम फुलझड़ी से पहले आरती करेंगे। फुलझड़ी जलाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, फटाके तो मैं चलाती नहीं हूँ। तो मैंने और मम्मी ने पहले फुलझड़ी से आरती कर ली है और अब हम बाद में आरती से आरती करेंगे। हवन भी कर लिया है। पूजा में मतलब हमें हवन ज़रूर करना चाहिए, हवन बिना हमारी पूजा संपन्न नहीं होती है। और अब हम करेंगे भगवान जी की आरती, उन्हें प्रसाद लगा दिया है और क्षमा याचना भी करेंगे, क्योंकि पूजा में ना कोई ना कोई कमी रह ही जाती है और हमें नहीं पता होता है कि हमें मतलब किस तरीके से जो हम देखते चले आए हैं कि हमारे घर वाले पूजा कैसे करते हैं, हम वैसे ही करते हैं। और पूजा तो भगवान की किसी ने भी करके नहीं जानी है। तो यहाँ पर हम गणेश भगवान जी की आरती गाएंगे और आरती कर लेंगे। यहाँ पर मम्मी आरती करने लगी हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि मेरा प्रेगनेंसी टाइम चल रहा है, तो थोड़ा मुझे उठने बैठने में प्रॉब्लम होती है। फ्रेंड्स, मम्मी हैं इस बार तो मतलब सभी पूजाएं बहुत अच्छे से हो गई हैं और हम दोनों को मतलब मेरे जो हस्बैंड हैं मुझे भी बहुत अच्छा लगा है। मम्मी है तो पूजा करने का मन भी करता है, मतलब ऐसा हो जाता है। अब मेरा तो प्रेगनेंसी टाइम चल रहा है और इन्हें फ़ीवर आया हुआ है, अब मम्मी नहीं रहती तो फिर क्या पता कैसी मतलब नॉर्मल से ही पूजा करते हम लोग, शायद इतनी अच्छे से नहीं हो पाती पूजा। बट मम्मी है तो मम्मी सारी तैयारी कर लेती हैं और हम दोनों को भी बहुत अच्छा लगता है कि पूजा करनी है ये, तो अच्छा लगता है फ्रेंड्स। हमने क्षमा याचना की, भगवान जी से प्रार्थना की और पूजा करने के बाद फिर बाहर दिए रखे जाते हैं, जो हमारा द्वार रहता है ना वहाँ पर दिए रखे जाते हैं। तो मम्मी यहाँ पर दिए लेकर आई हैं, दोनों मतलब गेट के कोनों कोने बोलते हैं, क्या बोलते हैं, गेट के बाहर इस तरह से हमें दिए रख देने हैं।
फ्रेंड्स, हमारे साइड इस तरह से पूजा होती है, जैसा कि आपने आगे वीडियो में देखी है पूजा। भोपाल में थोड़ा अलग होती है और हम तो वैसे ही करते हैं जैसे हमारे घर पर पूजा होती है, जैसा हम देखते चले आए, जैसे हम पूजा करते चले आए। तो बस यही था मेरा आज का blog. अगर आपको ये blog पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।